हेलो इंजीनियर्स नमस्कार आदाप सस्रियकाल सही देखा आपने थम्निल में कि फुटिंग का लोहा किस तरह से निकाले जाता है कैसे हम उसका पूरा स्टील कैलकुलेट करेंगे इस ड्रॉइंग के हेल्प से हम पूरा कैलकुलेट करेंगे आज इस वीडियो में और उसकी साथ-साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि टोटल अमाउंट यहनी कि कितना रोपय का हमारा स्टील लगने वाला है हमारी इस प्रोजेक्ट में तो यह सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं ड्रॉइंग को रीड करने से की ड्रॉइंग को रीडिंग करेंगे तब यहां पर जैसे कि मैं आपको दिखा पा सकते है आप वह भी प्रॉपर्ली दिया हुआ है तो आगे बढ़ते यह सबसे पहले ही देखते कि हाँWest पर जो footing है, footing का हम BBS निकाल रहे हैं, तो दो तरह की footing हमारे पास available है, यहाँ पर देखी, इस पूरे जो group में है, यहाँ पर यह हमारी footing F1 लगी हुई है, जो की है, यहाँ पर F1 footing, यहाँ पर हमारे 16 numbers में लगी हुई है, clear है क्या इंजिनियर्स, उसके बाद यहाँ पर हमारे दूसरा size का footing है जो की है F2 footing जो की यहाँ पर इधर पर group में है और यहाँ पर इस group पे लगी हुई है जो की F2 footing यहाँ पर यह 4 number है और यहाँ पर यह 4 number है तो आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊँगा F1 footing के बारे में और F2 footing आपके लिए homework रहेगा आज के वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपोरेंट और खास है अन्त तक बने रहेगा इस वीडियो के साथ अगर आपको मेरे topics थीम पसंद आते हैं तो like जरूर कीजिए चैनल को subscribe कीजिए अगर आप इस चैनल पर नए आया है और bell का icon जरूर दबाईएगा और दोस्तों का share जरूर करेंगा क्योंकि knowledge शेर करने से ही बढ़ता है आगे बढ़ते हैं हमारे इस वीडियो के theme पर और सबसे पहले जो हमारे पस table मौझूद है उसमें हम देखते हैं जो हमारी footing F1 है उसमें A, B यानि की A का size है 1800 side और B का भी 800 clear यानि की इसका data MMA हमारे पस given है D1 और D2 यहाँ पर available है 250 और 150 अभी हम देखते हैं क्या है वो यहाँ पर P की value available है 300 यहाँ पर RA direction पर जो बार लग रही है और RB direction पर बार लग रही है यहाँ पर सबसे पहले देखिए footing का side है A वो है 1800 यहाँ पर जो B है वो भी 800 उसके बाद मैं बात करूँ जो RA वाली बार है जो की इस direction पर लगी हुई है उसका data यहाँ पर क्या गीवर है 12 at the rate 150 center to center यानि कि 12 at the rate 150 center to center इसका मतलब की यहाँ पर 12 mm का डाया लगा है और 150 की क्या है यहाँ पर spacing है clear है इंजिनियस यह चीज़ हमको clear है उसी के साथ साथ RB का data देखता हूं मैं जो की देखिए इस direction पर लगी हुई है बी के along इस तरह से तो इसका data क्या available है हमारे पास 12 at the rate 150 center to center यानि कि यहाँ पर भी 12 mm का बार लगा हुआ है और इसकी spacing किती है 150 mm यहाँ पर इसकी spacing given है plan में देख के हमको इस चीज़े समझ में आ गई अब देखते हैं इसका हम sectional view जिसमें हमको और भी data मिलता है जैसे कि आप देख रहे हैं यह हमारा foundation में footing है और यहाँ पर आप देखी यहाँ पर इस तरह से कर में एक line बनाओ तो यहाँ पर कुछ एक rectangle बनता है जो कि यह मेरा footing में D1 की जो D1 है यह trapezoidal footing में जो rectangular portion है यहाँ पर D1 की value यहाँ से हम देख सकते किती है 250 mm यहाँ पर हमारे पास D1 की value दी गई है और D2 की value किती दी गई है 150 तो इस D2 की value से तो हमको मतलब नहीं हम footing का footing के mesh का BBS निकाल रहे है तो हमको किसे मतलब है केवल D1 की value से जो की है 250 तो यहाँ पर सबसे पहले हमको यह समझ रहे है कि R A वाली बार कौन सी है और R B वाली बार कौन सी है तो उसके लिए हमको cross section को पढ़ना जरूरी है यहाँ पर आप प्लान में देख सकते हैं कि यहाँ पर section 1 1 कटा हुआ है कुछ इस तरह से और इसका direction ऊपर की और है इसका मतलब की यह देखिए यह arrow क्या बता रहा है कि भी हमको यहाँ से उपर की और देखना है मैं जब इसे उपर की और देखूंगा तो आप ही बताए कौन सी बार हमको दिखने वाली है पूरी length के along कि इस बार की पूरी length दिखेगी अगर इस footing को मैंने यहाँ से काट दिया तो जब मै इसको काटने के बाद ऊपर देख रहा हूँ तो यह आरे वाली बार की मुझे total length दिखेगी इस तरह से और जो मेरी आरबी वाली बार है वो कैसी दिखेगी मुझे यहाँ पर किवल डॉट दिखेगा यहाँ पर क्यों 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 मैंने इसके perpendicular काटा है ठीक इसी तरह CC concept को उठा के हम यहाँ पर लाते हैं यही section यहाँ पर बना हुआ है अब जो मुझे देखना है यहाँ पर देखिए आरे और आर भी एक साथ दिया हुआ है अब हम identify नहीं कर सकते कौन सी बार नीचे लगी और कौन सी बार उपर लगी है तो वो हम इस plan के help सा identify करेंगे हेई genius civil guru जी invite करता है आपको अपने तीन महने के online feeding module पे जहां पर वो आपको सिकाता है building practical training के पहले मैंने building estimation and planning excel के साथ और इसके साथ साथ surveying field work दूसरे मैंने आप सीखते हैं BBS calculation के साथ BBS advance quantity survey और rate analysis calculation के साथ साथ Excel का part B तीसरे महने में आप सीखते हैं billing work properly MB book, bill book के साथ reconciliation of material, DPI daily progress report बनाना और इसके साथ साथ contract and tendering भी ये तीन महने की training में आप properly करते है building practical training में सिर्फ और सिर्फ 3,487 रुपीज पर मन्त आपको पे कारणों था जिसमें आप सारी की सारी चीज़े training के दौरान सीखते हैं और चौते महने जैसे आप भी training complete करते हैं फौर्थ मन्त आप job detective resume making और portfolio भी आपको assistance provide करते हैं सिविल गुर्जी job detective course के साथ आपको सिर्फ board line number 91001234 पर call करके सारी details लेनी है और इसका नीचे registration link भी दिया गया है उसी के साथ साथ यहाँ पर आपको certification भी provide किया जाता है quantity survey, estimation, BBS, QSRA हर एक part का आपको individual certification भी दिया जाता है आप reviews भी check कर सकते हैं हमारे engineers के किस किस तरह से वो training करके अपने career अपनी skills को आगे बढ़ा रहे हैं और इस course content का अगर आपको detailed PDF भी चाहिए तो वो भी नीचे link description पर मैंने दे दिया है आप नीचे जाकर download कर सकते हैं तो जब मैं इसकी length देख रहा हूँ इस direction से तो मुझे length किस की दिख रही है आरे की तो ठीक इसी तरह से जो मुझे length दिख रही है यहाँ पर आप देख सकते हैं यह पूरी length जो मुझे दिख रही है वो वाली बार कौन सी हो जाएगी आरे क्यों क्योंकि इसकी मुझे पूरी की पूरी length दिख रही है इस section के according clear engineers और यहाँ पर जो आप dot dot देख रहे हैं इस तरह की तो यह क्या हो जाएगी हमारी पूरी की पूरी आर बी बार क्योंकि जब मैं इस cross section यहाँ से section काटूंगा तो यह जो आर बी वाली बार सीधी है इसका मुझे क्या दिखेगा के वाल सरकल दिखेगा तो यह वाली बार कौन सी होगी हमारी आर बी वाली बार होगी तो drawing reading में सबसे पहले हमने यह देख लिया कि RA कौन सी है अर बी कौन सी है हर एक footing का data यहाँ से देख लिया अब हम चलेंगे इसकी BBS के calculation के ओर तो BBS के calculation के लिए और steel quantity को calculate करने के लिए सबसे पहले हम निकाल लेते number of bars clear तो numbers of bars along a direction यह हो गया हमारा a direction अब along a direction बोल रहा हूँ मैं यानि कि इस तरह से a direction के along यहाँ पर आप जो देख रहे है red color से जो मैंने mark किया हूए line इसी के along पूरी की पूरी पूरे footing में कितनी numbers बार्स लग रही है तो इसके लिए मुझे क्या निकालना पड़ेगा जब मैं इस direction along a direction की बार निकालूंगा तो मुझे कहा की length चाहिए होगी यह बी की length चाहिए होगी यहाँ पर कहा से कहा था कि बार्स लग रही है तो यहाँ पर मुझे effective length calculate करनी है अब यह effective length क्या होता है जैसके आप सभी को पता है footing में हमारा चारो तरफ से cover आता है clear और cover कि funding के लिए 50 mm का cover आता है किते mm का 50 mm का cover use होता है हमारे footing में तो चारो तरफ से जब footing में cover आ रहा है तो वहाँ तो हमारी reinforcement नहीं लग सकती तो उस length को छोड़ कर जो भी हमारी length आती है उतने ही interval पे हमारी main reinforcement लगती है footing की तो ठीक इसी तरफ से जब मैं B की value को effective में calculate करूंगा त अब मुझे क्या करना है यहाँ ऊपर का cover minus करना है 50 और यहाँ नीचे से cover minus करना है 50 तो यह जितनी भी length आएगी 1800 minus 50 और minus 50 याने की 1700 mm इस 1700 mm में ही यह A direction की बार इस तरह से पूरी बिचहेगी जो कि आप यहाँ देख सकते है effective length in B direction हमको लेना है जब हम number of bars in A direction calculate कर रहे हैं तो यहाँ पर हमने लिखा 1800 minus 50 minus 50 divided by spacing जो की हमारी थी 150 A bars की बीच की spacing किती है 150 plus 1 तो इससे हमारा answer आते है 12.33 और इसको हम round off करके लिखते है तो 30 numbers of bars हमारी लगती है along A direction पर clear engineers आपको इस effective length का concept जरूर समझना है क्योंकि ए cover यहाँ से minus होगा उसी के बाद ही जीतने distance बचेगा वह हाँ पर हमारी bars लगने वाली है तो 13 number और बार लग गया हमारी A direction के along अब चलते हैं number और बार से along B direction अब इस तरह से blue color से आप देख रहे हैं आप along B direction बोल रहा हैं यानि कि इस तरह से कितनी bars लगेंगी पूरे footing में कहां से पता चलेगा A direction के effective length के वज़े से पता चलेगा तो यहां भी मैं यहां से 50 mm का cover minus करूँगा यहां पर भी 50 mm का cover minus करूँगा तो A की value किति है total 800 minus यहां से 50 minus यहां से 50 तो यहां पर भी मेरे value कितिया जाती है 1700 यहां पर भी मेरी effective length आधे तो इसी 1700 के along ही बार्स ऐसे ऐसे लगेंगी पूरे B direction के along along बोल रहा हो तो B direction के 7 सात इस त किया अपॉन स्पेसिंग तो बी डिरेक्शन के बार्स की भी स्पेसिंग किती है सेम 150 ही तो 150 प्लस वन तो यहां पर 12.33 तो हमारा आंसर आता है 13 नंबर सो बार यहां पर हमारी लग रही है आगे बढ़ते हैं वीडियो में और चलते अब इसकी कटिंग लेंद को समझते हैं तो कटिंग लेंद समझने के लिए सबसे पहले हमको जानना है कि जो हमारा रेक्टाइंगुलर पॉर्शन था फुटिंग में जिसकी डी वन की डेप्थ थी 250 एम जो कि हमने टेबल से निकाली थी और इसकी जो टोटल विट है वो है 1800 mm जो क्रॉस सेक्शन बनाया था हमने उसी को ही हम कैल्कुलेट कर रहे हैं और यहां पर समझ रहे हैं अब देखते हैं सबसे पहले चारो तरफ फुटिंग में कवर लग गया नीचे से साइट से यहां उपर से साइट से नीचे से साइट से चारो तरफ हमारा कवर आजाएगा आप फुटिंग के लिए कवर किता है तरह के shape में हमारी bar लगती है, u shape में यहाँ पर bar दिख रही है, तो यहाँ पर तीन अलग अलग जगा हमको length calculate करना है हमको calculate करना है, यहाँ पर अगर मैं point दे दू इस point 1 से point 2 तक की value, तो यह L हो गया अब इस 2 से लेकर 3 तक की value यहाँ तक, अब इसकी total value L, अब यहाँ से 3 से 4 तक की value यह हो गया A यह A, जिसको हम bend कहते है footing के language में यह हो गया हमारा bend, 2 से लेकर 3 तक की value हो गया L, और 3 से 4 तक की value हो गया फिर से A तो अब हमको इसको calculate करना है तो सबसे पहले हमको यह समझने की भी है A की value हम कैसे calculate कर सकते है तो यहाँ पर देखिए आपके पास पूरी depth मौझूद है, कितनी है depth हमारे पास 250 हमारे पास depth मौझूद है total overall, अब इस depth में से उपर का 50 का cover और नीचे का 50 का cover अगर मैं minus कर दू तो मुझे क्या A की value मिल जाएगी, यस मुझे A की value मिल जाएगी, आप बिल्कुल सही है तो यहाँ से जो हमारी value आती वो आती है 150 mm यानि की यहाँ पर जी जो band होगा वो उसकी length कितनी होने वाली है 150 जिसका calculation भी हमारे पास available है और उसकी बाद जैसे आप देखेंगे तो यहाँ पर क्या है हमारी पूरी top बार्स हैने की B direction वाली बार्स लगी है अब इसके calculation के part में देखते है ठीक इसी तरह से formula क्या है हमारा effective length in A direction A direction की effective length जो की कितनी है 1700 L यह जो L की value कितनी होगी total 1800 minus यहाँ 50 minus यहाँ 50 तो 1700 हमारी effective length हो गई plus bend जिसको हम यह A की value कह रहे है bend तो bend कितनी है हमारा भी है bend की value निकाल लो 250 minus cover minus cover तो 2 हमारे bend है तो 2 into A की value A की value कितनी है 250 minus 50 और minus 50 तो हमने 2 multiply क्यों किया यहाँ पर भी A आ रहा है और यहाँ पर भी A आ रहा है इसी वज़े से हमने 2 को multiply किया minus bend deduction यहाँ पर bend deduction क्यों करना जरूरी है भी क्योंकि हम running length ले रहे है तो यहाँ पर एक bend आ रहा है और यहाँ पर एक bend आ रहा है अभी bend कितना है 90 degree का bend है आप सभी को पता है तो 90 degree के लिए हम कितना मैनेस करते है 2D 2 into diameter of bar और diameter कितना है 12 तो यहाँ पर हमने क्या 2 into clear 2 bend है इसलिए 2 और 2D 2 into diameter of bar 12 into 2 तो यहाँ पर जो हमारा answer आता है 1952 mm यानि कि 1.95 meter मेरी cutting length आ रही है पूरी इस 1 point से लेकर पूरी इस 4 point तक की total cutting length आ रही है मेरे पास इस बार की लेकिन जब मुझे इसको labor को देना पड़ेगा यानि कि bar bender को देना पड़े कटवाने के लिए तो मैं उसे सिर्फ 1.95 mm नहीं दे सकता मुझे कैसे देना पड़ेगा मुझे कुछ इस तरह का shape बना कर और marking के साथ उसको देना पड़ेगा कि भई आपको इस starting point से 150 ऐसा करना है 90 degree का bend करना है कितना 1700 mm का उसके बाद यहाँ पर 1700 की length के बाद फिर से यहाँ पर आपको 150 का यहाँ पर 90 degree पर bend देना है तो मुझे इस तरह का diagram इस तरह का shape देना पड़ेगा bar bender को तब जाकर वो आपकी bbs complete करेगा अब चलते हैं आपने समझ लिया हम a direction की बाहर का cutting length कैसे निकालेंगे अब चलते हैं एक और important part की b direction की cutting length कैसे निकालेंगे तो सबसे पहले same way हमने rectangle लिया हुआ है हमारे पस depth पता है 2800 इसको side है अब हम b direction इस direction से देख रहे है यहाँ पर देखे मैंने cross section अब change कर दिया है अभी यहाँ से अब हम काट रहे हैं इसको इसको हम नाम देते हैं 2 और इसको नाम देते हैं 2 clear one one वाला हमने calculate कर लिया अब हम दूसरे direction से cut कर रहे है तो जब मैं इस direction से cut करूँगा तो मुझे देखी यहाँ पर दिखेगा इस तरह से अब मुझे length किसकी देखेगी build की length दिखेगी और r a कैसे दिखेंगे dot दिखेंगे तो ठीक उसी तरह से मैंने यहाँ पर देखे आपके लिए animation के तोर पर बनाया हुआ है कि अब a direction वाली बार जो हमने पहले निकाल चुकिए वो नीचे लगी हुई थी अब b direction वाली बार कहां लग रही है उपर लग रही है तो देखें वो कुछ इस तरह से आकर उसके उपर rest होगी a direction वाली बार के उपर तो जैसी हमने देखा हमने a की value calculate की थी ठीक उसी तरह से अब हमें यहाँ पर b की भी value calculate करनी होगी जो की यहाँ से इस point से लेकर इस point तक ही होगा इसके बार के उपर तक l की value same as it is रहेगी effective length minus करके और same यहाँ पर भी b की भी length वही होगी जो हमको calculate करना है हमें बस आप b की value calculate करनी है तो यहाँ पर b की value calculate करने के लिए आपको सबसे ज्यादा ध्यान देना है कि यहाँ पर देखिए total depth किती है हमारी 250.500 यहाँ पर देखिए आप 250 total 200 हमारी total depth होगी उपर का 50 cover नीचे का 50 cover हमने जैसे पहले किया था वैसे ही minus किया minus cover minus cover लेकिन जब हम उपर वाली बार याने कि b direction वाली बार लगा रहा हूँ जो वो second part पर उपर लगी है तो यह कहाँ पर लगी मेरी नीचे वाली main bar के just उपर तो इसका भी diameter मुझे minus करना होगा जो बार नीचे लगी रहती है तो यहाँ पर इसका dia of bottom bar जो इसके नीचे लगी उसका dia किता है 12 mm तो ठीक इसी तरह से l की value तो same होगी हमारी 1700 यहाँ से लेकर यहाँ तक l की value effective line in b direction वो same होगी 1700 हो गया 2 into 2 क्यों यह दो बार b है तो 2 into b की value जो की है 2500 minus cover minus cover और minus dia of bottom bar उसके बाद same bend deduction हमें करना है यहाँ से भी bend है यहाँ से भी bend है तो minus 2 into 2 into 12 हमारा bend deduction का value आजाता है clear engineers तो जैसे ही हमको यह पता चल गया तो हमने इसको calculate किया तो 1928 mm आया यानि की 1.93 meter हमारी cutting length आई total cutting length इस b direction के बार के लिए तो जैसी हम में देखता हूँ भई कि इसका जब मुझे बार बेंडर को देना होगा cutting करवाने के बाद उसको bend करवाने के लिए तो वो कैसा देना होगा इस तरह का कुछ shape देना होगा और बोलना होगा कि 138 इसका bend आएगा B उसके बाद 1700 के straight length उसके बाद 138 mm का फिट से यहाँ पर B की value आएगी इस तरह से आपका पूरा BBS complete होगा cutting length के साथ और जो आपको barbender को भी देना है calculate करने के लिए hopefully आपको इस सारी जीए समझ में आगे होगी comment section यार सिर्फ और सिर्फ आपका है सीखना आपकी जिम्मेदारी है सिखाना मेरी जिम्मेदारी है तो आप जितना सीखना चाते है बिल्कुल सीखिए comment section आपका है आप मुझे बताई और कौन-कौन से वीडियो आप मुझसे चाहते हैं कि मैं आपके लिए लेकर आँ आपने इस टेर्स का वीडियो जरूर बोला है मैं आगे upcoming वीडियो में उसको भी cover up करने वाला हूँ तो बिल्कुल आप comment करके मुझे जरूर बताईगे वीडियो को like जरूर करिए क्योंकि आप like करते हो तो हमें confidence मिलता है subscribe करते हो हमें confidence मिलता है हम आपके लिए और नयने वीडियो लेकर आते रहेंगे चलते इसके next part पर और देखते हैं कि total steel और quantity calculate कैसे करते है हमने cutting line तो calculate कर ली अभी total steel और quantity calculate करना और याद रखिए आपके लिए homework भी है जो इस वीडियो के end पर मैं बताऊँगा क्या homework के उसका answer निकालके comment करके ज़रूर बताइए का footing F2 के लिए अभी हम F1 calculate कर रहे है तो सबसे पहले formula जो हमको total steel quantity calculate करना है तो weight of steel in one footing into number of footings एक footing में जितना low है उसको multiply कर दो same size के footing से तो सबसे पहले weight of steel in one footing हमको calculate करना तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा number of bars की total कितने numbers of bar लगे थे यादे ना कितने number of bar लगे थे comment करके बताऊ मुझे cutting length of bar की कितना cutting length आया था और multiply करना है उसका unit weight unit weight आपको पता है मैंने पहले वीडियो में बता चुका है d square 162 इसका derivation भी बता चुका है कैसे आया था आप वीडियो जाके ज़रूर देख सकते है BBS के playlist में चलते है next part में अब ए direction पर जो हमारी बार लगी थी उसका steel weight calculate करते है पहले number of bars किती थी 13 number of bars लगी थी ए direction पर याद आगे आपको cutting length किती थी 1.95 meter उसकी cutting length थी यहाँ पर cutting length meter में लिखेंगे आप इस चीज का ध्यान रखेगा और unit weight किता आता है 12 mm के लिए 0.889 आपको unit weight हमेशा याद होना चीए तो जो total हमारा A direction bar का weight आता है 22.54 kg यह इसका answer आता है weight में next बात करता है B direction पर जो B direction पर पूरी bars लगे हुए उसका weight calculate करेंगे तो वो भी किती थी 13 number of bars थी इसका भी cutting length किता था 1.93 meter में यहाँ पर cutting length डालना है weight के लिए इसका ध्यान रखेंगे यहाँ पर भी 12 mm की bar है तो 0.889 भी इसका unit weight आएगा तो total weight आता है 22.31 kg B direction के बार का अब मेरे को पता चल गए A direction पर 22.54 kg और B direction पर 22.31 kg तो total एक footing में weight किता आ जाएगा total weight in one footing is equal to 44.85 kg तो हमने round out 45 kg यहाँ पर इसको लिख लिए है और अब हमको total weight calculate करने के लिए number of footings जो मैंने आपको starting के वीडियो में बताया था किती number of footings F1 16 number of footings है अब आपको क्या करना है total आपके पास weight आ गया weight of steel in one footing और number of footings आप क्या कर देंगे multiply कर देंगे तो 45 kg into 16 numbers of footings is equal to 720 kg total steel लग रहा है आपके F1 footing पर आपको F2 footing calculate करके answer मुझे comment पर ज़रूर बताना है मैं भी देखना चाहता हूँ कि आप वीडियो से केवल सीखते हैं आप फिर सिर्फ practice भी करते हूं उस चीज के next part के हम बात करूँ कि unit rate आप हम rate भी यहां से निकाल लेते हैं कि कितना rate हमको लगने वाला यहां पर मैंने एक example लिया है कि rupees 50 पर kg यहां पर ले लिया एक के एरिया पर जो भी ले सकते हैं यहां पर भी तो 50 मैंने rate ले लिया है यानि कि 36,000 रुपे के steel 12 mm diameter का मुझे मंगवाना पड़ेगा अगर मुझे F1 footing में पूरा लोहा लगवाना है तो इस चीज का आपको खास द्यान रखना है बहुत ही आसानी से हमने पूरा footing उसका steel उसका BBS उसका properly unit weight quantity calculation उसका amount सारी चीज़े calculate कर ली अब इसके यहां पर एक चीज़ और है जो आपके interview में काम आएगा और आपको side पर भी काम आएगा that is binding wire footing को bind करने के लिए जो binding wire लगता है उसका standard norm है के वाल आप उसी को समझ लीजिए that is contingency जिसको हम कहते है जो binding wire जिसके अंदर आता है that is 1% of the total weight of steel used जितना भी आपका steel का weight यू होगा उसका 1% आपका total steel वहां पर binding wire पर लगने वाला है तो 1% of 720 kg तो 7.2 kg आपका यहां पर answer आता है तो 7.2 kg का binding wire भी आपको extra लगेगा अगर आपको 36,000 footing का पूरा BBS लगाना F1 footing में तो clear engineers होफ़ली आपको इस सारी की सारी चीज़े detail पर समझ आ गई होगी किस तरह से आपको BBS बनाना है कैसे उसका weight calculate करेंगे कैसे उसका rate निकालेंगे और कैसे उसका binding wire का आपको charges निकालना है so engineers CC के साथ साथ आपको जो मैंने homework था वो कुछ इस तरह से अब मैं आपको बता रहा हूँ task for you जो आपके लिए task है footing F1 हमने cover कर लिया है अब F2 जिसका data आप यहाँ से देख लिजे note down कर लिजे video post करके A का size है 1500 B का size है 1500 D1 की value जो हमारे पास पहले 26 हो थी अब है 200 इसको अब लिखते जाएए उसे के साथ साथ यहाँ पर जो आरे वाली बार है उसका data है 12 5 at the rate 170 center to center यहाँ पर data change हो गया है 150 पहले था अब हो गया है 170 center to center और RB वाली बार के लिए 12 5 at the rate 170 center to center हमारा data हो गया है और footing F2 का numbers है 8 number of F2 footing है आपको क्या के निकाल के मुझे बताना है cutting length मुझे calculate करके बताएंगे total weight calculate करके बताएंगे total amount की कितना amount आ रहा है और binding wire का कितना quantity लगने वाला ही चारों चीज़ आप मुझे calculate करके comment पर answer जरूर करेंगे So ingenious, hopefully आपको सारी चीज़े समझ आए होंगी like जरूर करिए, share करिए, subscribe करिए हमारे चैनल को So ingenious, आप किस बात का ही इंतिजार करना है खास तो चलो हमारे साथ सिविल की बात, गुरु जी के जाद, start your learning now